हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाहते हैं या फिर ऑप्शन ट्रेडिंग आप सीख रहे हैं लेकिन अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है, लैपटॉप नहीं है, तो mobile पे आप Chart Reading कैसे करेंगे और mobile पे Chart Reading कैसे किया जाता है। दोस्तों मेरे पास कोई भी कंप्यूटर या फिर लैपटॉप नहीं है, मैं mobile पे ही चार्ट रीड करता हूँ और mobile से ट्रेड करता हूँ। तो इसमें दोस्तों आपके पास दो mobile फ़ोन होना चाहिए, यानी कि आपके पास दो स्क्रीन मिनिमम होना चाहिए। अगर आपके पास एक mobile फ़ोन है तो अभी आपको ऑप्शन ट्रेडिंग नहीं करना चाहिए, ऑप्शन ट्रेडिंग आपको अवॉइड करना चाहिए। कैसे आप अच्छे से विजुअलाइज कर सकते हैं, साथ में दो mobile पे आप तीन चार चार्ट को कैसे लगा के देख सकते हैं, वो सारा कुछ आज मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले दोस्तों आपका जो दूसरा वाला mobile फ़ोन है कुछ इस तरह से आपको फ्रेम में लगा देना है। कुछ इस तरह से आप घर पे भी जुगाड़ बना सकते हैं ऐसे रखने के लिए। तो सिंपल कुछ इस तरह से यहाँ पे mobile आपका रहेगा। उसके बाद सिंपल आपको एक ऐप डाउनलोड करना है चार्ट देखने के लिए, उसका नाम है Trading व्यू। तो आप Trading व्यू ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं जो कि ये रहा। तो आप गूगल प्ले स्टोर पे सर्च करेंगे Trading व्यू तो आपको मिल जाएगा। उसके बाद सिंपल आपको इसको ओपन करना है। बाकी जब भी आप निफ्टी फिफ्टी या फिर बैंक निफ्टी में ट्रेड करेंगे तो उसका कंपोनेंट वगैरह भी देखना होता है, तो वो आप कैसे देखेंगे वो भी मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। फ़िलहाल मैं आप कैसे चार्ट को देख सकते हैं, आराम से रीड कर सकते हैं, जो भी आपको ड्रॉ करना है कैसे ड्रॉ कर सकते हैं वो मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले आपका जो भी mobile का रोटेशन होगा उसको आप चालू कर देंगे, तो इस तरह से जो mobile आपका फुल स्क्रीन पे आ जाएगा। तो अभी मैं यहाँ पे डेटा कनेक्शन ऑन कर देता हूँ ताकि ये लोड हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ये क्विकली लोड हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो सबसे पहले आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आपको जो आप ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि Nifty fifty, bank Nifty, H D F C, यहाँ पे हमने ऐड करके रखा है, एजेक्स निफ्टी जो कि हम देखते हैं। तो यहाँ पे अगर आप कुछ भी ऐड करना चाहते हैं तो ऐड सिंबल पे क्लिक करेंगे, सैम्बल पे, और यहाँ पे आप सर्च करके ऐड कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ पे जो जो मुझे बैंक निफ्टी और निफ्टी में ट्रेड करना होता है, निफ्टी फिफ्टी में ट्रेड करता हूँ तो हमने ऐड कर लिया है। अगर आपको कोई भी वॉच लिस्ट बनाना है या फिर कंपोनेंट देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे वॉच लिस्ट पे आएंगे, या फिर एक नया कुछ भी यहाँ पे आप लिख सकते हैं ऐसे करके कंपोनेंट। लिखने के बाद यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ऐड सिंबल पे क्लिक करूँगा। उसके बाद निफ्टी फिफ्टी का जो टॉप टेन स्टॉक्स है उसको मैं ऐड करूँगा। जैसे कि सबसे पहले रिलायंस है तो मैं उसको ऐड करता हूँ। तो रिलायंस एन एस सी यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पर एक बार टैप करना है, ऐड हो जाएगा। उसके बाद दोबारा H D F C bank भी है तो H D F C bank को भी ऐड करता हूँ और एच डी एफ सी भी है तो H D F C bank में यहाँ पे सर्च करता हूँ। तो ये रहा, ये रहा H D F C bank, इस पर आ गया।
उसके बाद यहाँ पे इन्फोसिस भी है तो उसको भी मैं ऐड कर लेता हूँ। इस तरह से जो भी टेन स्टॉक्स है जो कि टॉप का आप देख सकते हैं स्क्रीन पे भी मैं स्क्रीनशॉट यहाँ पे लगा दिया हूँ। इस तरह से आप ऐड कर लेंगे। ऐड करने का बेनिफिट क्या है कि आप जब भी बैक करके देखेंगे तो यहाँ पे आपको सारे दिख जाएंगे कि ये स्टॉक्स पॉजिटिव में है या फिर नेगेटिव में है। तो सिंपल उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और निफ्टी फिफ्टी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको जो दिख रहा है चार्ट का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करेंगे। और किसी भी तरह कोई भी अगर न्यूज़ के बारे में आपको जानना है तो यहाँ पे न्यूज़ का सेक्शन आपको मिलता है, न्यूज़ पे आप क्लिक करेंगे। तो इसमें आपको जो जो मैं काम की चीज़ें हैं वो मैं आपको बताता हूँ, बाकी के चीज़ों को मैं बता के क्या करूँगा। तो यहाँ पे जो जो काम में आता है ट्रेडिंग के समय वो सारे चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैं क्लीन कर लेता हूँ इसको। तो क्लीन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे एक रिमूव का बटन है, उसके बाद रिमूव ड्राइंग इंडिकेटर्स और ड्राइंग और इंडिकेटर्स। तो यहाँ पे जो भी ड्राइंग है उसको मैं सबसे पहले हटा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं जो भी ड्राइंग मैंने किया था सारा कुछ हट चुका है। तो अभी इस तरह का सिंपल चार्ट हो गया है। तो अभी क्या-क्या काम आता है वो ऑप्शंस आप कैसे ऐड कर पाएंगे ईजिली इस चार्ट में, वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले देखिए, जब आप Trading व्यू के ऐप को ओपन करेंगे तो इस तरह का दिखेगा। ऊपर सारा कुछ आपको दिखता रहेगा कि अभी निफ्टी कितना में चल रहा है, जैसे सत्रह हज़ार छः सौ अठारह पे रुका हुआ है। और यहाँ पे देखिए zero point four zero percent minus में है। यहाँ पे भी कुछ डिफरेंस दिखाई देगा। यहाँ पे जो भी इंडिकेटर यूज़ करेंगे वो आपको दिखाई देगा। जैसे कि मैं मूविंग एवरेज को लगा के रखा हूँ तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसको मैं हाइड अनहाइड करके आप कर सकता हूँ या फिर यहाँ से हटा भी सकता हूँ। तो इस तरह से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे निफ्टी या फिर बैंक निफ्टी यहीं से स्विच कर सकते हैं। मान लीजिए आप निफ्टी फिफ्टी का चार्ट देख रहे हैं और आपको देखना है कि एजेक्स निफ्टी अभी क्या कर रहा है, तो एजेक्स निफ्टी पे इस तरह का मैंने ऐड करके रखा है, तो एजेक्स निफ्टी आप यहीं से देख सकते हैं। तो अभी एजेक्स निफ्टी का आपको डिटेल पता चल जाएगा कि अभी क्या कर रहा है। उसके बाद दोबारा से आप यहाँ से अगर बैंक निफ्टी देखना चाहते हैं तो बैंक निफ्टी पे स्क्रॉल करेंगे तो ये बैंक निफ्टी का चार्ट आपके सामने खुल के आ गया है। उसके बाद यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी का आप चार्ट देखना चाहते हैं तो निफ्टी फिफ्टी का भी चार्ट आ चुका है। दोस्तों वीडियो देखिए थोड़ा सा लंबा ज़रूर होगा बट काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आपको इस वीडियो के बाद दोबारा कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है और ईजिली आप मोबाइल से सारा कुछ देख सकते हैं। तो, तो आप क्या करना होगा कि अगर आपको जूम करना है तो सिंपल दो फिंगर से ऐसे आप जूम कर सकते हैं। इसको जितना आप जूम करना चाहें तो ऐसे जूम कर सकते हैं। अगर आपको ये छोटा करना है यानी कि ऐसे, तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है सत्रह हज़ार छः सौ पाँच सौ, इस पर आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो इस तरह का ये होगा। मान लीजिए अगर आपको और बड़ा चार्ट देखना है तो ऐसे आप इस तरह से आप देखेंगे तो आपको समझ में थोड़ी आएगा। तो इसको आप थोड़ा सा ऐसे बड़ा करेंगे, इस तरह से जूम करेंगे, इस तरह से आप करके एडजस्ट करके अपने हिसाब से ईजिली इसको जूम आउट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप चार्ट को यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आप आएंगे और यहाँ पे मान लीजिए एक चीज़ ये भी काफ़ी काम में आता है, ब्रश और हमारा path. मैं यूज़ करता हूँ तो क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मान लीजिए ब्रश आपको यूज़ करना है ऐसे करके ड्रॉ करने के लिए, तो आप इस तरह का यूज़ कर सकते हैं। इसको डिलीट करने के लिए यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, यहाँ पे आप ऐसे करेंगे तो डिलीट हो जाएगा। उसके बाद यूज़ आता है दोस्तों रेक्टेंगल। रेक्टेंगल को आप यूज़ कर सकते हैं जोन बनाने के लिए जब आप सपोर्ट रेजिस्टेंस को ड्रॉ करेंगे। वीडियो देखिए काफ़ी लंबा हो रहा है बट काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है। तो इस तरह से आप रेक्टेंगल बना सकते हैं एक जोन को ड्रॉ करने के लिए। तो यहाँ पे इस तरह से आपको ड्रॉ नहीं करना है, यहाँ से आप ऐसे करके इसको एडजस्ट करेंगे तो अच्छा से नहीं होगा। आपको उंगली को कभी भी इधर रखना है, ये पॉइंट को केवल यहाँ पे ला के रखना है। उसके बाद देखिए यहाँ से ऐसे जिस तरह से लैपटॉप में टच माउस होता है ना, उस तरह से आप जो है इसको आराम से मूव कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। देखिए अगर उंगली को हटा भी देंगे, दोबारा भी टच करेंगे तो ये मूव होता रहेगा। तो इस तरह से ये जोन बन गया। उसके बाद आप वन क्लिक करेंगे तो वो वहाँ पे अटक जाएगा। डिलीट करना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक करेंगे, डिलीट पे करेंगे, डिलीट हो जाएगा। तो मैंने आपको रेक्टेंगल जोन बनाना सिखा दिया है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि अगला जो काम में आता है वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट होता है पाथ। अब देखिए कोई कोई इंसान यूज़ करता है, कोई कोई नहीं भी करता है, तो अपने अकॉर्डिंग स्ट्रेटजी होता है सबको। तो यहाँ पे कोई बहुत सारे लोग ऐसे करके बिंदु में टच करके यहाँ रखेंगे, तो मेरे उंगली से तो दिख नहीं रहा है कि किस कैंडल पे है। तो इसको सही से बैठाने के लिए मैं बार-बार बता रहा हूँ ताकि आपको ये चीज़ें समझ आए, बाद में दिक्कत ना हो। तो मैं क्या करूँगा कि साइड में उंगली से जिस तरह से लैपटॉप में जो होता है ना, उस तरह से अब यहाँ से टच करके एक बार इसको स्क्रीन को टच करेंगे। ऐसे आया यहाँ पे मार्केट, उसके बाद ऐसे गया मार्केट, उसके बाद ऐसे, उसके बाद ऐसे, उसके बाद यहाँ पे ऐसे, और फिर यहाँ से ऐसे, उसके बाद ऐसे, फिर यहाँ से मार्केट नीचे आ रहा है। तो इस तरह से जो है आप चाहें तो ड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपको लगता है ये आपके लिए काम करता है तो ड्रॉ करिए, अदरवाइज़ आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। डिलीट करने के लिए आप सिंपल एक बार बाहर क्लिक करेंगे, डिलीट पे क्लिक करेंगे, ये डिलीट हो जाएगा। उसके बाद आपको एक मैं लास्ट में बताना चाह रहा था कि यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन और शॉर्ट पोजीशन के बारे में। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको नीचे स्क्रॉल करते रहना है, करते रहना है, और यहाँ पे प्रिडिक्शन एंड मेजरमेंट का एक सेक्शन दिखाई देगा जिसमें लॉन्ग पोजीशन है और शॉर्ट पोजीशन है। ये दोस्तों इसमें आप रिस्क रिवॉर्ड को देख सकते हैं। लॉन्ग पोजीशन आपको तब ऐड करना है जब आप कॉल का पोजीशन बना रहे हो, और शॉर्ट पोजीशन आपको तब ऐड करना है जब आप पुट बाय कर रहे हो। तो जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे कोई भी कॉल ऑप्शन को बाय कर रहा हूँ तो मेरा व्यू है कि मार्केट ओपन जाएगा। यहाँ से हमने कोई भी कॉल बाय किया है, जैसे कि ये वाला कैंडल अभी आप छोड़ दीजिए कि ये वाला कैंडल अभी बना ही नहीं है, यहाँ से सिर्फ इतना दिखा है और आपको लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा, तो यहाँ पे आप लॉन्ग पोजीशन को ऐड करेंगे और ऐसे एक बार जहाँ पे भी ऐड करना चाहते हैं, मान लीजिए यहाँ पे आप एंट्री बनाना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आप ला के इसको एक बार बाहर टैप कर देंगे, तो इस तरह से बन गया है। उसके बाद आपका जो भी रिस्क रिवॉर्ड है वो आप सेट कर सकते हैं। यहाँ से कितना पॉइंट का आप जो है रिस्क लेना चाहते हैं। ये जो रेड पार्ट में है वो आपका रिस्क है और जो ग्रीन पार्ट में है वो रिवॉर्ड है। तो यहाँ पे देखिए आपको रिस्क रिवॉर्ड भी दिखाई देगा 2.02। तो इसको अगर आप थो-, थोड़ा सा और घटाना बढ़ाना चाहते हैं, वन रेशियो वन या फिर वन पॉइंट टू रेशियो उस तरह का रखना चाहते हैं, तो यहाँ पे देखिए जितना आप रिस्क को कम कर रहे हैं रिवॉर्ड उतना बड़ा होता जा रहा है। इसको उसके बाद देखिए इसको नीचे लेके आएंगे तो वहाँ पे वन इस टू टू मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे वन इस टू टू हो गया, ये देखिए। तो इस तरह से जो है इस तरह का आप यूज कर सकते हैं रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, जो कि यहाँ पे सारा कुछ आपको डिटेल दिखाई देगा, टारगेट कितने पॉइंट का है, अमाउंट वगैरह सारा कुछ दिखाई देगा। हालांकि अमाउंट वगैरह उतना करेक्ट नहीं आता है तो इन चीज़ों को आप ध्यान मत दीजिएगा। बाकी आप ये पार्ट का ध्यान दे सकते हैं, रिस्क रिवॉर्ड और टारगेट यहाँ पे जो लिखा हुआ वो पॉइंट। बाकी अमाउंट उतना एक्यूरेट नहीं है तो अमाउंट को आप यहाँ पे स्किप कर सकते हैं, अमाउंट को आप नज़र में ना रखें तो ज़्यादा फ़ायदा है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप इसको डिलीट करना चाहें तो यहाँ से डिलीट करेंगे। उसके बाद दोस्तों एक आता है शॉर्ट पोजीशन। जैसे कि मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक कैंडल बन चुका है, अब मुझे लग रहा है कि मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा, तो मैं यहाँ पे एंट्री करना चाहता हूँ, तो मेरा रिस्क रिवॉर्ड क्या रहेगा, तो उसके लिए यहाँ पे मैं सीधे नीचे चला जाऊँगा इस तरह से करके, और यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन है, इसको मैं यहाँ पे मान लीजिए मैं एंट्री करना चाह रहा हूँ अगले कैंडल पे, इस पे मैं टैप करूँगा तो देखिए अगली बार जो है हमारा जो है ये जो रिवॉर्ड वाला सेक्शन है वो नीचे है और रिस्क वाला सेक्शन ऊपर है। तो रेड का जो है हमारा जो भी रिस्क रहेगा वो हम सेट कर लेंगे। मान लीजिए स्टॉप लॉस हमारा उस लाइन के पास चला जाएगा तो हम स्टॉप लॉस दे देंगे, तो वो हमारा रिस्क हो गया। और रिवॉर्ड मैं चाहता हूँ कि यहाँ तक हमारा आए तो मैं यहाँ पे एग्जिट करूँगा। तो यहाँ पे सारे पॉइंट भी आप देख सकते हैं कि कितना पॉइंट मैं लेना चाहता हूँ। स्टॉप लॉस हमारा 22 पॉइंट का है और टारगेट हमारा बासठ पॉइंट का है। तो इस तरह से भी आप देख सकते हैं कितना स्टॉप लॉस और कितना जो है टारगेट है। तो ये सारी चीज़ें यूज़ में आता है और आप इजीली अपने मोबाइल फ़ोन से कर सकते हैं, कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, आराम से यूज़ होता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। वो है इंडिकेटर। वो इंडिकेटर्स आप कैसे यूज़ करेंगे मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, आपको एफ एक्स का जो लिखा हुआ है ना उस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप कोई भी इंडिकेटर को सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे सर्च करूँगा मनी फ्लो इंडेक्स, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा तो ये इंडिकेटर्स आ जाएगा। मान लीजिए मुझे कोई भी वॉल्यूम लगाना है, वॉल्यूम का इंडिकेटर्स, तो मैं यहाँ पे वॉल्यूम पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे वॉल्यूम वाला आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए वॉल्यूम का इंडिकेटर्स है, तो मैंने वॉल्यूम पे क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पे कट करूँगा तो यहाँ पे देखिए आ गया इंडिकेटर्स। तो यहाँ पे मुझे अगर डिलीट करना है तो यहाँ पे कट का ऑप्शन है, डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे इसके कुछ भी सेटिंग में बदलाव करना है तो सेटिंग पे आप क्लिक करके बदलाव कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।